दावत या फैमिली के लिए कुछ शानदार बेहतरीन चिकन की रेसिपी बनाना है तो चिकन मखमली की रेसिपी ट्राई करें। बनाने में बहुत ही आसान, कम टाइम पे शानदार रेसिपी बनकर रेडी होती है। तो मखमली चिकन की रेसिपी बनाने के लिए Butter लेंगे तीन बड़े चम्मच भरकर। Butter के साथ ही दो बड़े चम्मच भरकर तेल भी डाल लेते हैं। चार से पाँच हरी इलायची है, इसे खोल कर डाल देंगे। Butter को मेल्ट कर लेते हैं और फिर इसमें डालते हैं तीन मीडियम साइज़ की प्याज पिसी हुई। प्याज को फ्रेश पीस कर वही टाइम हमें ऐड कर लेना है। प्याज डालने के बाद लगातार इसे मीडियम फ्लेम पर चलाते रहना है। प्याज का पेस्ट है इसलिए इसका कलर ज़्यादा चेंज नहीं होगा। हल्का सा गोल्डन कलर आने लगे प्याज पर और थोड़ा-थोड़ा Butter सेपरेट होने लगे, बस तब हम इसमें चिकन डाल देते हैं। तो एक किलो चिकन इसमें डाल देते हैं। अब फ्लेम को हाई कर लेना है और चिकन को अच्छी तरह से हमें चलाते हुए पका लेना है। चिकन पर वाइट कलर चढ़ जाए तब तक हम इसे लगातार चलाते हुए प्याज के साथ पका लेंगे। इस टाइम पर हम इसमें दो बड़े चम्मच भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देते हैं। अदरक लहसुन का पेस्ट डालने के बाद फिर से हम इसे हाई फ्लेम पर लगातार चलाते हुए पका लेंगे। करीब दो से तीन मिनट के लिए अदरक लहसुन के पेस्ट के साथ भी चिकन को हमें पका लेना है। अब आगे मसालों में डालेंगे एक चम्मच भरकर भुना कुटा हुआ ज़ीरा, दो चम्मच डालेंगे कुटी हुई लाल मिर्च या फिर आप चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं। एक चम्मच भरकर डालेंगे सफ़ेद मिर्चों का पाउडर। सफ़ेद मिर्च की जगह पर काली मिर्चों का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। दो चम्मच भरकर डाल लेंगे धनिया का पाउडर। नमक चिकन के हिसाब का ऐड करते हैं और अब हाई फ्लेम पर ही चिकन को फिर से हमें सारे मसालों के साथ चलाते हुए पकाना है। फिर से चिकन को तीन से चार मिनट के लिए हाई फ्लेम पर अच्छी तरह से चलाते हुए हम भून लेते हैं। चिकन की अच्छी तरह से भुनाई हो जाए सारे मसालों के साथ, इसके बाद हमें फ्लेम को लो कर लेना है। अब लो फ्लेम पर हम इसमें डालेंगे एक कप भरकर अच्छी तरह से फेंटा हुआ दही। दही डालकर लो फ्लेम पर ही सारी चीज़ों के साथ पहले चिकन को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। लो फ्लेम पर दही को मिक्स करने से दही फटेगा नहीं। दही अच्छी तरह से चिकन और सारे मसालों के साथ अच्छी तरह से मिक्स हो जाए, इसके बाद फ्लेम को मीडियम करेंगे और फिर से चिकन को चलाते हुए हमें पका लेना है। दही डालने के बाद फिर से चिकन की अच्छी तरह से भुनाई हो जाए दही के साथ, इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी। चिकन मखमली की ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी होती है तो इस हिसाब से हम बस इसमें एक कप भरकर पानी डालेंगे, ढक्कन लगा देंगे और चिकन को पकने देंगे कम से कम पंद्रह मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर। चिकन अच्छी तरह से पककर सॉफ्ट हो जाए, इसके बाद हमें ढक्कन हटा लेना है। ढक्कन हटाने के बाद ग्रेवी को और क्रीमी बनाने के लिए इसमें Fresh Cream ऐड कर लेते हैं एक चौथाई कप। क्रश की हुई कसूरी मेथी डाल देंगे और एक चम्मच भरकर डाल देंगे गरम मसाले का पाउडर। सब चीज़ों को मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से और इसे मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे। अब चिकन के लिए बना लेते हैं एक मज़ेदार सा तड़का। इसके लिए पैन में लेंगे एक बड़ा चम्मच भरकर तेल।
तेल गरम हो जाए इसके बाद इसमें डालेंगे एक चम्मच भरकर ज़ीरा। ज़ीरे को तेल में चटक जाने देंगे, अच्छा सा इस पर गोल्डन कलर आ जाए। इसके बाद इसमें डाल लेते हैं एक बड़ा चम्मच भरकर Butter. Butter के साथ ही हम लेंगे एक मीडियम साइज़ की स्क्वायर कट शिमला मिर्च। टमाटर है बीज निकाले हुए, स्क्वायर कट ही ले लेंगे इसे। दो बड़े चम्मच भरकर अदरक के जूलियंस है और हरी मिर्चें हैं चार से पाँच इस तरह से दो पीसेस में कटी हुई। ये सारे वेजिटेबल्स पैन में डाल देते हैं। वेजिटेबल्स को बस हमें सौटे करना है एक मिनट के लिए। इसके बाद हम ये सारी चीज़ें डाल देंगे मीडियम फ्लेम पर पकते हुए चिकन पर। ये वेजिटेबल्स डालने के बाद चिकन को हम बस एक से दो बार मीडियम फ्लेम पर मिक्स कर लेते हैं। अब फ्लेम को बंद कर देते हैं। चिकन मखमली सिल्की स्मूथ ग्रेवी वाला बनकर रेडी हो गया है। बिना चिकन को मैरिनेट किए कम टाइम में बेहद शानदार रेसिपी आप आसानी से बना सकते हैं। पराठा, रोटी, नान या अपनी मनपसंद साइड डिश के साथ ये शानदार चिकन मखमली की रेसिपी को आप सर्व कर लीजिए।